लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर दबाएँ।
प्रेम की एक ऐसी दास्तान जिसने केदारनाथ में लिख दी एक कहानी और अब रुपहले पर्दे पर फिल्माने जा रही है बॉलीवुड। साल 2013 में मंदाकिनी नदी के केदारनाथ धाम में भीषण तबाही मंदाकिनी ने मचाई थी। राजस्थान के अजमेर निवासी विजेंद्र सिंह राठौर की कड़वी यादें भी इसी त्रासदी से जुड़ी हुई हैं। दरअसल केदारनाथ त्रासदी में विजेंद्र सिंह की पत्नी लीला लापता हो गई थी। राज्य सरकार ने उनकी पत्नी को मृत घोषित कर दिया, लेकिन उन्होंने दिल से इस बात को स्वीकार नहीं किया। विजेंद्र सिंह करीब 19 महीने तक उत्तराखंड के गांव-गांव, शहर-शहर में पत्नी लीला को खोजते रहे। आखिरकार करीब एक हज़ार गाँव की खाक छानने के बाद उन्होंने अपनी पत्नी को ढूंढ निकाला। उनकी यह सच्ची दास्तान अब रुपहले पर्दे पर नज़र आएगी। भारत में सदियों से पति और पत्नी का संबंध सात जन्मों का माना जाता है। पति और पत्नी के बीच प्रेम की हज़ारों कहानियाँ मौजूद हैं, लेकिन पति और पत्नी के बीच प्रेम क्या होता है, यह कोई राजस्थान के अजमेर निवासी विजेंद्र सिंह राठौर से सीखे। केदारनाथ त्रासदी से गुजर चुके विजेंद्र सिंह राठौर ने पति और पत्नी ने प्रेम की जो मिसाल पेश की है, वह शायद ही आपको कहीं सुनने को मिले। केदारनाथ त्रासदी में विजेंद्र सिंह की पत्नी लीला को भी लहरों में बह जाने का अंदेशा था, लेकिन उन्होंने उम्मीद का दामन नहीं छोड़ा। विजेंद्र पत्नी की तस्वीर लिए 19 महीने तक गांव दर गांव फिरते रहे। करीब 1000 गाँव की खाक छानने के बाद आखिर उन्हें उनकी लीला मिल ही गई। पत्नी के प्रेम की इस सत्य कथा पर जल्द ही बॉलीवुड के प्रख्यात डायरेक्टर सिद्धार्थ राय कपूर अब एक फ़िल्म बनाने जा रहे हैं। अजमेर निवासी एक ट्रेवल एजेंसी में कार्यरत थे विजेंद्र सिंह। वर्ष 2013 में लीला ने अपने पति विजेंद्र सिंह से आग्रह किया कि वह चारधाम की यात्रा करना चाहती है। उसी बीच ट्रेवल एजेंसी का एक टूर केदारनाथ यात्रा पर जाने वाला था। विजेंद्र सिंह भी पत्नी लीला को लेकर उनके साथ केदारनाथ जा पहुँचे। केदारनाथ में वे एक लॉज में रुके। पत्नी लीला को लॉज में छोड़कर विजेंद्र किसी काम से बाहर गए हुए थे। इसी बीच चारों तरफ़ से कोहराम मचने लगा। पता चला कि उत्तराखंड में आई भीषण बाढ़ का उफनाता पानी केदारनाथ तक आ पहुँचा है। नज़ारा देख उनका दिल भी दहल उठा। विजेंद्र सिंह ने बड़ी मुश्किल से वहाँ अपनी जान बचाई। पानी का उफनाता बेग तब शांत हुआ तो विजेंद्र उस लाज की ओर भागे, जहाँ वे अपने पत्नी लीला को छोड़कर आए थे। लेकिन वहाँ का नज़ारा देखकर उनका दिल दहल उठा। सब कुछ पानी में बह चुका था। प्रकृति के इस तांडव के आगे वहाँ हर शख्स बेबस दिख रहा था। मंजर देख विजेंद्र का दिल दहल उठा और एक पल के लिए मन में विचार आया कि क्या लीला भी इसमें बह गई। लेकिन विजेंद्र ने अपने मन को समझाया और दिलासा दिया कि नहीं, ऐसा नहीं हो सकता है। विजेंद्र का मन कह रहा था, इतने वर्षों का साथ, एक ही पल में नहीं छूट सकता है, लेकिन वहाँ के भयावह मंजर में आसपास कहीं भी जीवन दिखाई नहीं दे रहा था। चारों तरफ़ लाशें बिखरी पड़ी थी। किसी का बेटा तो किसी का भाई पानी में बह गया था, वहीं किसी का पति तो किसी की पत्नी पानी में समा गए थे। विजेंद्र अपने पर्स में हमेशा अपनी पत्नी की तस्वीरें रखते थे। अगले ही पल उन्होंने वे तस्वीर पर्स से निकाली और जुट गए लीला को ढूँढने के लिए। बदहवास विजेंद्र हर किसी से पूछता, भाई इसे कहीं देखा है? लेकिन जवाब हमेशा ना में ही मिलता रहा। लेकिन विजेंद्र हालात को स्वीकार करने के लिए कतई तैयार नहीं थे कि लीला उन्हें छोड़ गई। सभी का मानना था कि लीला बाढ़ में बह चुकी है। इसी बीच राहत कार्य भी शुरू हो चुका था। करीब दो हफ़्ते बाद फौज के कुछ अफसर से विजेंद्र सिंह की मुलाकात हुई तो उनसे इस बारे में बात की। करीब करीब सभी का मानना था कि लीला बाढ़ में बह चुकी है, लेकिन विजेंद्र सिंह ने उनके अंदेशे को मानने से इनकार कर दिया। विजेंद्र सिंह ने घर पर फोन मिलाकर बच्चों को इस हादसे के बारे में सूचना दी तो ये भी सहम गए कि मम्मी भी अब बेटी ने जब विजेंद्र सिंह से इसका अंदेशा जताया तो उन्होंने उसे डांट दिया और कहा, वह ज़िंदा है। सरकार ने भी लीला को मृत घोषित कर दिया। विजेंद्र सिंह पत्नी की तलाश में हाथ में उसकी तस्वीर लिए दर दर भटक रहे थे। इसी बीच उनके घर पर सरकारी महकमे से फोन आया। फोन करने वाले ने बताया, लीला मृत घोषित कर दी गई है। हादसे में जान गंवा चुके लोगों के परिजनों को सरकार मुआवजा दे रही है। वे भी ऑफिस में आकर मुआवजा ले सकते हैं। लेकिन विजेंद्र ने मुआवजा लेने से भी इनकार कर दिया। विजेंद्र का मन यह कतई नहीं स्वीकार कर रहा था कि लीला अब नहीं रही। परिजनों ने समझाया, लेकिन वे इसे स्वीकार करने को तैयार नहीं हुए। 27 जनवरी 2015 को विश्वास ने दिखाया रंग। विजेंद्र अपने जिद पर अड़े रहे और फिर से लीला की तलाश में उत्तराखंड निकल पड़े। उत्तराखंड का शहर शहर और गांव-गांव की खाक छानते हुए विजेंद्र को 19 महीने बीत चुके थे। इस दौरान वे 1000 से अधिक गाँवों में लीला की तलाश कर चुके थे। उसके बाद विजेंद्र के विश्वास ने रंग दिखाया। 27 जनवरी 2015 को उत्तराखंड के गंगोली गाँव में एक राहगीर को विजेंद्र सिंह ने जब लीला की तस्वीर दिखाई तो उसने हाँ में सिर हिलाया। उसने बताया कि यह औरत तो बौराई हुई सी हमारे गाँव में घूमती रहती है। विजेंद्र राहगीर के पाँव पे गिर पड़े और उसके साथ उसके गाँव पहुँचे। वहाँ एक चौराहे पर सड़क के कोने पर एक महिला बैठी थी। विजेंद्र ने देखा तो वह लीला ही थी। लीला को देखकर विजेंद्र उसका हाथ पकड़कर बैठ गए और बच्चे की तरह रोने लगे। हालाँकि पत्नी की तलाश में उनकी आँखें पथरा चुकी थी, लेकिन उस दिन उनमें भावनाओं का बेग बह निकला। लीला भी मानसिक हालात ठीक नहीं थी। वह अपने पति विजेंद्र को भी नहीं पहचान पाई। विजेंद्र ने लीला को वहाँ से उठाया और अपने घर ले आए। 12 जून 2013 से बिछड़े बच्चों ने जब अपनी मां को देखा तो उनकी भी आंखें बह निकली। जीवन का सबसे कठिनतम दौर था वह लीला की तलाश में गुजारे गए 19 महीने। विजेंद्र सिंह राठौर के जीवन का सबसे कठिनतम दौर था, लेकिन उन्होंने इस कठिनाई के बीच भी अपने हौसले से प्रेम के धागे को बांधे रखा। विजेंद्र के पत्नी के प्रति अटूट प्रेम और विश्वास ने प्रकृति के अंदेशे को भी उलट कर रख दिया और अब इस पर फ़िल्म।